दोस्तों, क्या आप डबल डेकर बस के फ़ैन हो? अगर आपने डबल डेकर बस देखी होगी तो सबसे पहले आपने वहाँ पर देखी होगी जहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ। तो वो जगह है मुंबई। मुंबई में तो बहुत सारी डबल डेकर बसेस आज भी चलती है, पर ये जो डबल डेकर बसेस है, वो एक general double double decker buses होती है। पर दोस्तों, कुछ खास डबल डेकर बसें जो दुनिया में राज करती है, उनमें से ही एक double decker bus Marcopolo G seven Paradiso one eight zero zero. दोस्तों, ये बस आपने बेसिकली देखी होगी गेम्स में। गेम्स में इस बसेस का लुक्स जो होता है वो काफ़ी अलग होता है और एक्चुअल लाइफ में भी ये गाड़ी उतनी ही खास है। तो चलिए दोस्तों, फिर इस गाड़ी के बारे में हम जानते हैं। इस गाड़ी को बनाया है मार्को पोलो कंपनी ने। मार्को पोलो नाम आपने टाटा की बसेस पे तो ज़रूर देखा होगा। टाटा की 90 परसेंट बसेस मार्को पोलो की तरफ़ से ही बिल्ड होकर आती है, जो बेसिकली उन्हीं की उन्हीं की तरफ़ से डिज़ाइन होती है और उन्हीं की तरफ़ से ही बेची जाती है। पर दोस्तों, क्या आपको पता है ये जो बस हम दिखा रहे हैं वो भी मार्को पोलो बनाती है? हाँ दोस्तों, मार्को पोलो इस गाड़ी को बिल्ड करता है और उसी के साथ साथ इस गाड़ी में आपको कई सारे चीज़ का ऑप्शन मिल जाता है। जैसे कि आपने भारत में मान लीजिए कि प्रकाश कैपिला जो बस आती है, प्रकाश एस एम कन्नप्पा ऑटोमोबाइल्स की, तो उनकी बस को बेसिकली भारत में सोलह तेईस, Ashok Leyland two twenty five Cheetah Viking और उसी के साथ साथ टाटा सोलह अठारह या उन्नीस अठारह पे गाड़ी बनाई जाती है। पर दोस्तों, इसमें भी ऐसा ही है, इसमें आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं चेसिस के, स्कैनिया की शानदार के सीरीज वाली चेसिस, दूसरी मर्सिडीज की ओ एफ सीरीज की चेसिस और तीसरी वोल्वो की eight by two XL chassis configuration वाले चेसिस। अभी दोस्तों आप बोलोगे भाई ये क्यों बता रहे हो, तो सबसे पहले जान लेते हैं कि गाड़ी की चेसिस के बारे में। ये गाड़ी को चेसिस लगती है एट बाई टू चेसिस, क्योंकि ये गाड़ी डबल डेकर सेगमेंट के लिए बनाई जाती है। इस गाड़ी की खासियत की बात कर लें तो इसमें आपको शानदार अट्रैक्टिव इंटीरियर मिलता है, जिसमें आपको semi sleeper multi cushion seats मिलेंगे, जो काफी कंफर्टेबल और काफी हाई एंड क्लास की सीट्स माने जाते हैं। इसमें आपको डाइनिंग एरिया मिलेगा, जहां पे आप कस्टमर्स के लिए खाना बना सकते हो, पैसेंजर्स के लिए, और इस गाड़ी में आपको अच्छी खासी सीटिंग कैपेसिटी मिल जाती है। दूसरी बात कि ये गाड़ी डबल डेकर होने के कारण इसमें आपको शानदार लैडर स्पेस मिलता है, मतलब ऊपर से नीचे आने के लिए या नीचे से ऊपर जाने के लिए। उसी के साथ साथ इस गाड़ी में आपको शानदार वॉशरूम मिलेगा, जो आपके ट्रैवलर्स को अच्छा खासा कंफर्ट प्रोवाइड करने में मददगार होगा। और उसी के साथ साथ दोस्तों, इस गाड़ी में काफ़ी ज़्यादा अच्छे खासे फीचर्स दिए गए हैं, जैसे कि नॉर्मल अपने इंडिया में तो बहुत सारी बसेस को एबीएस होता है, ईबीडी होता है, सब कुछ होता है, वैसे भी इस गाड़ी को भी है। पर इस गाड़ी में और क्या खास है, इस गाड़ी का जो इंजन है वो काफ़ी पीछे लोकेटेड होने के कारण अच्छा खासा वेट डिस्ट्रीब्यूशन गाड़ी में होता है, पीछे के व्हील्स को अच्छा खासा ट्रैक्शन मिलता है। और अभी मेन आपकी जो जानने की इच्छा होती है गाड़ी की कीमत, तो गाड़ी, गाड़ी की कीमत की बात कर ले तो भारत में इस गाड़ी की कीमत आपको तीन से सवा तीन करोड़ तक जाएगी, क्योंकि ये गाड़ी बाहर से इंपोर्ट करानी पड़ेगी, क्योंकि हमारे पास दूसरा कोई रास्ता ही नहीं है। पर दोस्तों, इसकी छोटी बहन मतलब Marco Polo G seven one two zero zero D, ये जो मॉडल आता है सिंगल एक्सल वाला, इस गाड़ी का अपने इधर भारत में एक रिप्लिका बनाया गया है जो टाटा मार्को पोलो ग्रुप की तरफ से बनता है, जिसका नाम है टाटा मैग्ना। जी हाँ दोस्तों, ये गाड़ी आपको 55 लाख तक आराम से भारत में मिल जाती है, पर इसमें आपको फ्रंट इंजन मिलेगा टाटा की सोलह अठारह चेसिस पे बेसिकली बेस्ड होगी, पर बी एस सिक्स में ये कोई और चीज पे बेस्ड हो सकती है।
अभी दोस्तों, ये तो था इस गाड़ी की कीमत के बारे में और चेसिस के बारे में। पर दोस्तों, ये गाड़ी भारत में चल सकती है कि नहीं? जी हाँ दोस्तों, भारत में चल सकती है, पर भारत में कुछ जगहों पे फ्लाईओवर्स की जो हाइट है वो कम है, इसलिए इस गाड़ी को ऊपर का रूप टच होने के लिए काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। गाड़ी की लेंथ की बात कर ले तो गाड़ी की लेंथ आपको मिलेगी चौदह मीटर या पंद्रह मीटर, दो ऑप्शन इसमें अवेलेबल है। और हाइट की बात कर ले तो चार सवा चार मीटर इस गाड़ी की हाइट हो सकती है। उसी के साथ साथ eight by two axle configuration के साथ आपको ये गाड़ी शानदार मिलती है। उम्मीद करता हूँ आपको ये छोटी सी वीडियो अच्छी लगी होगी, तो लाइक करना वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलूंगा आज वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत, जय महाराष्ट्र, वंदे मातरम, बाय बाय।